राम राम। आज हम श्रीमद् भगवद गीता के अध्याय एक Arjun Vishad Yogo का श्लोक उनचालीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण क थ, दोनों अक्षर पूरे क थ, शब्द पूरा आने के बाद थ पे अनुस्वार आधा म कथम, न में अमिक्स करेंगे न, ज्ञ, ज्ञ पर एक ही मात्रा ज्ञ, य में अमिक्स करेंगे ज्ञ य, म के साथ आधा स मस मा भी, भी में ई की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ही, मस्मा भी। पहला चरण रिपीट, कथम न ज्ञेयमस्माभिः। दूसरा चरण पापा, द के साथ आधा से दस, माँ के साथ आधा न मान, दसमान, निव शब्द में ती के ऊपर जो आधे र की मात्रा उसको व के साथ पढ़ेंगे निवर्ती, तू के साथ आधा म तुम, निवर्तितुम। दूसरा चरण रिपीट, पापादस्मान् निवर्तितुम। पहला और दूसरा चरण साथ में, कथम न ज्ञेयमस्माभिः पापादस्मान् निवर्तितुम। तीसरा चरण कुल, ल में आ मिक्स करेंगे कुल, क्ष य, क्षत्रिय वाले को में आपको क और श से षटकोण पूरा, ये ध्यान रखना है, क आधा बोलना और श से षटकोण पूरा, क्ष क्ष और य में अमिक्स करना क्षय, क्री, क्री का अर्थ हुआ क आधा और नीचे री से ऋषि की मात्रा, के आर आई कृत, शब्द पूरा आने के बाद त पे अनुस्वार आधा म कृतम, दोष शब्द पूरा आने के बाद श पे अनुस्वार आधा म दोषम। तीसरा चरण रिपीट, कुलक्षय कृतम दोषम। चौथा चरण प्र, प्र का अर्थ हुआ प आधा और र पूरा, पी आर ए, प के साथ आधा श प्रपश, य के साथ आधा द यद, भी के साथ आधा र भिर, प्रपश यद भिर। ज में अ मिक्स करेंगे जना, द के ऊपर आधे र की मात्रा उसको ना के साथ करना है जनार, द न दोनों अक्षर पूरी दोनों में अ मिक्स करना है जनार्दन। चौथा चरण रिपीट, प्रपश्यद्भिर्जनार्दन। तीसरा और चौथा चरण साथ में, कुलक्षय कृतं दोषं प्रपश्यद्भिर्जनार्दन। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। कथं न ज्ञेयमस्माभिः पापादस्मान्निवर्तितुं कुलक्षय कृतं दोषं प्रपश्यद्भिर्जनार्दन। एक बार फिर से, कथं न ज्ञेयमस्माभिः पापादस्मान्निवर्तितुं कुलक्षय कृतं दोषं प्रपश्यद्भिर्जनार्दन।
श्लोक का अर्थ देखते हैं। हमने पिछले श्लोक में सुना था कि अर्जुन भगवान श्री कृष्ण से कह रहे हैं कि दुर हम लोग राज्य सुख भोग के कारण अपने परिवार समुदाय से लड़कर पाप के भागी नहीं बनना चाहते हैं, क्योंकि ये दुर्योधन जो धृतराष्ट्र संबंधी हैं, ये सभी हमारे अपने हैं, स्वजन हैं। अब स्वजन अगर दुर्योधन अर्जुन के हैं तो अर्जुन दुर्योधन के लिए भी तो स्वजन अर्जुन है, पर दुर्योधन युद्ध नहीं करने के लिए क्यों नहीं सोच रहे हैं, इसका कारण देते हुए अर्जुन भगवान से कहते हैं कि दुर्योधन का या उनके सारे संबंधियों का लोभ के कारण विवेक विचार लुप्त हो गया है, जिसके कारण वो कुल का नाश करने से होने वाले दोष का और मित्रों के साथ में द्वेष करने से होने वाले पाप को देख नहीं पा रहे हैं। आगे का अर्थ इसी कड़ी में कथम, कथम यानी होता है क्यों, कथम न, न यानी न करें, ज्ञेय मस्मा भी, मस्मा भी का जो म है उसको ज्ञेय के साथ जोड़ेंगे तो ज्ञेयम यानी विचार, म में जो अ मिक्स किया था उससे बन जाएगा अस्माभिः, अस्माभिः यानी हम लोग, पापा दसमान, अब दसमान ये दो शब्द बनेंगे, पापा धन अस्मान, तो पापात यानी पाप से, अस्मान और आगे फिर शब्द के साथ अस्मान निवर्तितुम, तो इससे दो शब्द बनेंगे, अस्मात् प्लस निवर्तितुम, अस्मात् यानी इस, निवर्तितुम यानी निवृत्त होने का। कुलक्षय कृतम, देखो कुलक्षय, कुल क्षय कृतम यानी हो गया कुल का नाश करने से होने वाले, दोषम यानी दोष को, प्रपश्यद्भिर आधा र भी के बाद का विसर्ग हटने पर आया तो प्रपश्यद्भिः यानी ठीक ठीक जानने वाले, जनार्दन हे जनार्दन भगवान का नाम है। अर्थ क्या निकला? हे जनार्दन, कुल का नाश करने से होने वाले दोष को ठीक ठीक जानने वाले हम लोग इस पाप से निवृत्त होने का विचार क्यों न करें। तो अर्जुन इस तरह भगवान श्री कृष्ण से क्या कह रहे हैं कि दुर्योधन संबंधी तो भले ही ये कुल का नाश करने से होने वाले दोष को और मित्रों के साथ द्वेष करने वाले होने वाले मित्रों के साथ द्वेष करने से होने वाले पाप को नहीं जानते हैं, परंतु हम तो इस चीज़ को जानते हैं कि जो अपने कुल का नाश करता है उसे पाप लगता है, जो अपने मित्रों के साथ द्वेष करता है उसको पाप लगता है। तो इसीलिए हम इस पाप से निवृत्त होने का यानी इस पाप से बचने का विचार क्यों ना करें, इसीलिए मैं युद्ध नहीं करना चाहता हूँ। इस तरह अर्जुन भगवान श्री कृष्ण से युद्ध ना करने के अलग-अलग कारण प्रस्तुत कर रहे हैं। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।